खेत पर पशू चराने गई यूवक की संदिग्द परिस्तितियों में मौत परजनों के अनिसार आकाशी बिजली से हुई मौत शिफपुरी जिले के बहुती धाना अंतरगत ग्राम मधया बामौर में एक यूवक की संदिग्द परिस्तितियों में अपने खेत पर मौत हो प्राप्ति जानकारी के अनुसार नवल लोधी सुभा पश्मों को चराने अपने खेर पर ले गया थोड़ी ही देर में आकाशि बिजली करतने के साथ तेज वारिश शुरू हो गई संबफता बिजली की ही चपेट में आने से यूवक की मौत हो गई जैसे ही यूवक के यूवक के शव को लेकर घोंती थाने पहुँचे जहां पुलिस ने मर्ग कायम कर शव को पोस्ट मार्टम के लिए भेज दिया फिनाल पोस्ट मार्टम रिपोर्ट आने के बाद ही मौत का कारण इस पश्ट हो पाएगा सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार म्रतक नवल क किसी से कोई दुश्मनी नहीं थी ना ही उसके शरीर पर कोई चोट के निशान है शिव पूरी ससमवादा था रानु राजपूत के रिपोर्ट पच्छी साल मारें रहें थी नहीं थी नहीं थी नहीं थी जानकारी के लिए संपर करें 9453 907214